हेलो स्टूडेंट्स, आज टेंथ का पॉलिनोमियल बहुपद ये चैप्टर सबसे पहले शुरुआत करने जा रहे हैं। वैसे ये एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर सेकंड है, लेकिन शुरुआत मैं इससे करने जा रहा हूं। क्यों? क्योंकि आपके अंडरस्टैंडिंग में बहुत ही ज़्यादा इजी और बड़ी जल्दी कंसेप्चुअल, यानी आप बड़े जल्दी इसके कंसेप्ट को पकड़ सकते हैं और बहुत इजी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इसलिए सीखने में मज़ा आता है। और साथ ही अभी फ़िलहाल जब तक लॉकडाउन रहेगा, और शायद हो सकता है लॉकडाउन आगे बढ़े या ना बढ़े, लेकिन जब तक रहेगा तब तक हम इसको इसी चैप्टर इसी तरीके से ऑनलाइन क्लासेस लेंगे। बाकी फिर ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों से मीट करेंगे। बाकी ऑनलाइन वाले जितने भी बच्चे हैं उनके लिए मैं एक बात कह दूं, मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में कवर करूंगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में कवर करूंगा। क्यों कवर करूंगा? क्योंकि टेंथ क्लास के अंदर ऐसे बहुत बच्चे होते हैं जो हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में यानी कि अपने अपने मैथ को या साइंस को कवर करते रहते हैं। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो हिंदी में ही मैथ पढ़ते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो इंग्लिश में मैथ पढ़ते हैं। तो दोनों के रेशोज का हम ऐसे ये नहीं कह सकते कि हिंदी वाले बहुत ही कम है, इंग्लिश वाले बहुत ही ज़्यादा हैं। अपने अपने लेवल पे बहुत अच्छा रेशो इनका। तो दोनों लैंग्वेजेस में हम इसको लेके चलेंगे बहुपद को और polynomials को। चलिए, तो मैं शुरुआत करने जा रहा हूँ चैप्टर नंबर सेकंड एनसीईआरटी। अच्छा, एक बात और बता दूं, मैं NCERT plus RD Sharma plus previous year questions, previous year questions, ये तीनों चीजें मैं कवर करूंगा। क्यों? आपको मैं बता दूं, एनसीईआरटी अभी जैसे कि इस साल जो आपके एग्जाम में आया है वो ऑलमोस्ट पूरा का पूरा एनसीईआरटी ही कवर किया गया था, ऑलमोस्ट पूरा। अच्छा, आरडी शर्मा करना क्यों जरूरी है? क्योंकि इसमें अब आरडी शर्मा आप जो देख रहे हैं इसमें आपको type wise type wise level दिया गया है, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, इस तरीके से अच्छे क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनकी प्रैक्टिस करने से आपके मतलब टॉपिक की क्लियरेंस बिल्कुल पूरी तरीके से बिल्कुल आप क्लियर इतना हो जाओगे कि आपको हर चीज का पता होगा कि किस टॉपिक का आंसर कैसे कैसे निकाला जाएगा, किस क्वेश्चन का आंसर कैसे कैसे निकाला जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्यों करना जरूरी है?
इससे आपको यह आइडिया पता चल जाएगा कि हाँ पिछले तीन चार सालों में, पांच सालों में किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं। जैसे इस साल का बताता हूं मैं, इस साल का मोस्टली पैटर्न पूरा पूरा एनसीईआरटी जैसा ही इजी बना हुआ था, एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस डाले गए थे। अच्छा, उससे पहले जो ईयर रहा है उसमें आर डी शर्मा से भी क्वेश्चंस डाले गए हैं, और वही दोनों मिला के जो क्वेश्चंस डाले गए थे वो सारे प्रीवियस ईयर के अंदर जितने भी क्वेश्चन आए थे वो मैं धीरे धीरे कवर कराना शुरू करूंगा। लेकिन अभी फिलहाल सबसे पहले कुछ दिनों तक, कम से कम दो क्लास तक हम एनसीईआरटी कवर करेंगे, लेकिन बीच बीच में मैं कुछ क्वेश्चन डालता चलूंगा। लेकिन एनसीईआरटी कवर करने के बाद फिर हम आर डी शर्मा पर आएंगे, और जब आप प्रीवियस ईयर और ये आर डी शर्मा और एनसीईआरटी कर लेंगे तो आपको अपने आप उसमें मैं बीच बीच में बताता चला जाऊंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कौन कौन से हैं। तो आप तो ये मान के तो हंड्रेड परसेंट चलें कि दो हज़ार दस से लेके दो हज़ार उन्नीस तक के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, और हंड्रेड परसेंट एक एक क्वेश्चन को कवर कराया जाएगा। ये आपके साथ ये नहीं कि हाँ जी अभी टू पॉइंट वन हुआ है फिर टू पॉइंट थ्री करा दिया, फिर टू पॉइंट टू करा दिया, फिर अभी हाँ जी अगला ऐसे ऐसे, मतलब आगे पीछे का कोई शेड्यूल नहीं, जो सीक्वेंस है उसी तरीके से चलता जाएगा। हाँ, चैप्टर हम आगे पीछे कर सकते हैं कि पहले जैसे सेकंड ले लिया, इसके बाद थर्ड चैप्टर या फर्स्ट चैप्टर या फोर्थ चैप्टर, इस तरीके से वो मैं आगे पीछे कर सकता हूँ। लेकिन हाँ, आपका चैप्टर पूरा कंप्लीट कराया जाएगा बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर आपको एक भी क्वेश्चन दिख जाए तो आप कहेंगे कि हाँ जी ये क्वेश्चन क्लास में कराया गया है और हमने इसकी प्रैक्टिस कर रखी है। मतलब आपको वहां पर पेपर देख के ऐसा फील होना चाहिए कि एक एक क्वेश्चन बोर्ड पर कराया हुआ है और हम इन्हें इसको कॉपी में प्रैक्टिस कर रखी है और हम अच्छे से जानते हैं कि हाँ भाई ये क्वेश्चन कैसे टैकल किया जा सकता है। तो बेफिक्र रहें और शुरू करते हैं आज टेंथ का सेकंड चैप्टर, जो कि हमारे इस वीडियो का फर्स्ट चैप्टर है, polynomials, बहुपद। अच्छा, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप सभी बहुपद, बचपन से, लगभग कब से? एट्थ क्लास से, ठीक है। एट्थ पढ़ लिया, नाइन्थ पढ़ लिया, टेंथ, अब ये तीसरा साल है बहुपद का। तो क्या पढ़ना रह गया अब? एट्थ में पढ़ लिया, नाइन्थ में पढ़ लिया, टेंथ में, तो क्या पढ़ना रह गया? तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिसको पढ़ना रह गया है। क्या टर्म है वो जरा ध्यान से देखेंगे। अच्छा, polynomials के अगर बारे में बात करूं मैं तो सबसे पहले देखो, आपको ये बात पता है कि पॉलिनोमियल बहुपद किसे कहते हैं, जिसके अंदर जिसके अंदर किसी वेरिएबल का वास हो, ठीक है जी, किसी चर और अचर, ये इस तरह के वर्ड्स यूज होते हैं। देखिए मैं ध्यान से बताता हूं मैं आपको, ठीक है, आपको मैं ध्यान से बताता हूं एक। हाँ जी बच्चों, तो हम पढ़ रहे थे कि पॉलिनोमियल में दो तरह के कंटेंट्स होते हैं। पहले इस बात को ध्यान से देखिए, क्या होता है, एक होता है वेरिएबल और एक नॉन वेरिएबल, या जिसे हम लोग कांस्टेंट भी कह लेते हैं।
ठीक है, वेरिएबल जो है आपका उसे हम कहते हैं चर पद। कौन सा पद? चर पद। और कांस्टेंट अचर पद, नॉन वेरिएबल भी कह सकते हैं। अच्छा, वेरिएबल चर पद कौन कौन से होते हैं भाई? चर पद वो होते हैं, वेरिएबल वो होते हैं जिनकी वैल्यू हमें नहीं, नहीं पता, उनकी वैल्यू हमें फाइंड करनी पड़ेगी। कहां से फाइंड करनी पड़ेगी? पॉलिनोमियल में से फाइंड करनी पड़ेगी। कहां से? बहुपद में से। ठीक है, जैसे आप लोग x, y, z कुछ भी लेते हैं तो वो आपके सारे कौन है? वेरिएबल। अच्छा, कांस्टेंट कौन है? जिनकी फिक्स वैल्यू है, जैसे पांच अपने आप में फिक्स है, पांच पांच ही होता है। ठीक है, छह सात कुछ भी है, कोई भी नंबर। ठीक, तो ये सारे के सारे कौन है? कांस्टेंट है और वेरिएबल। अच्छा, अब जरा ध्यान से सुनेंगे, अब होता क्या है पॉलिनोमियल, होता क्या है? हाँ जी, पॉलिनोमियल होता है हमारा कि जब हम किसी चर पद की वैल्यू या उसका मूल्यांकन करते हैं तो वही हमारे लिए क्या बन जाता है? पॉलिनोमियल बन जाता है, जो कि किसके ऊपर डिपेंड करता है? उनके पावर्स के ऊपर डिपेंड करता है, घात पे डिपेंड करता है। जैसे एक सिंपल से ती, तीन टाइप लेता हूं मैं, तीन टाइप्स लेता हूं मैं। जैसे पहला देखिए, पहला मान लीजिए मैंने ले लिया x plus two. अब मैंने क्या ले लिया? X square minus five x plus six. ठीक है, अब क्या, हाँ जी, अब क्या लिया? अब मान लीजिए मैंने ले लिया x cube minus four x का square plus three x plus four, इस तरीके से ये ले लिया मैंने। अच्छा, अब क्या कहेंगे? आप कहेंगे कि हाँ जी, क्या ये एक बहुपद है, पॉलिनोमियल है? हाँ जी है। कैसा? क्योंकि भाई देखिए इसके अंदर एक कोई ना कोई क्या है, वेरिएबल है। ठीक, अब इस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर देखिए आप, हाईएस्ट पावर यानी जिसके ऊपर कुछ नहीं होता उसका मालिक कौन होता है? एक होता है। तो भाई उसकी हाईएस्ट पावर क्या बन गई? एक हो गई। तो इसका मतलब ये जो पॉलिनोमियल हुआ ये कौन हुआ? एक लीनियर पॉलिनोमियल। हिंदी में क्या बोलेंगे इसे? हिंदी में बोलेंगे इसे, ठीक है, एकल बहुपद। क्या कहेंगे? एकल बहुपद। ठीक, अब इसको क्या, इसको क्या, अब देखिए इसकी हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है? दो, तो इसे क्या कहेंगे? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। हिंदी में द्विघाती बहुपद, द्विघाती बहुपद। अच्छा, अब यहां पर हाईएस्ट पावर क्या दिखाई दी आपको? तीन, तो इसे क्या कहोगे आप? क्यूबिक पॉलिनोमियल, मतलब त्रिघाती बहुपद। तो बच्चों ध्यान रखना, बहुपद जो होता है, पॉलिनोमियल जो होता है, वो हमेशा एक वेरिएबल के पावर को देख के मेजर किया जाता है कि हाँ जी जो वेरिएबल है उसकी पावर कितनी है। वेरिएबल की जो भी पावर रहेगी वो उस पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट कर देगा। अगर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर, पावर भी कौन सी देखनी है, हाईएस्ट, ठीक है। अब कहने को तो वन पावर इधर भी है, वन पावर इधर भी है, टू पावर इधर भी है, तो क्या मैं इसको क्यूबिक की जगह क्वाड्रेटिक या लीनियर पॉलिनोमियल बोल सकता हूं? नहीं बोल सकता हूं। तो हमें हाईएस्ट पॉलिनोमियल देखना होता है, हाईएस्ट पावर देखना होता है, उससे हम पॉलिनोमियल पता कर लेते हैं। जैसे आपने इसकी हाईएस्ट पावर देखी वन, तो लीनियर पॉलिनोमियल हो गया। इसकी हाईएस्ट पावर देखी टू, तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो गया। इसकी हाईएस्ट पावर देखी थ्री, तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल हो गया। तो मतलब हमें सिर्फ और सिर्फ पावर्स को देखना है और पॉलिनोमियल के बारे में बता देना है। अच्छा, अब इन पावर्स को देख के हमें पता क्या चलता है कि हाँ ये पावर हमने देख ली, हाँ जी पॉलिनोमियल हो गया। तो इसको देख के हमें करना क्या है, पावर देख के इसमें रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आने वाला है नहीं। हाँ जी पावर बत, देख के बताओ कौन है, ये लीनियर है, क्वाड्रेटिक है या क्यूबिक है। तो ऐसा कुछ नहीं है जी, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला कि हाँ लीनियर पॉलिनोमियल बताइए इनमें से कौन सा लीनियर पॉलिनोमियल है, बताइए इनमें से कौन क्वाड्रेटिक। ये आपके सिर्फ और सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग के लिए कि आप पहचान सकें कि हाँ जी लीनियर में, क्वाड्रेटिक में और क्यूबिक में फर्क क्या होता है, ठीक है। बस ये आप पहचानने के लिए है कि हाँ जी लीनियर पॉलिनोमियल कौन सा है जिसके हाईएस्ट पावर वन होगी, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कौन सा है जिसके हाईएस्ट पावर दो होगी, क्यूबिक क्यूबिक पॉलिनोमियल कौन सा है जिसकी हाईएस्ट पावर तीन होगी। तो ये देख लीजिए, बस इन पावर्स को देख के आप ये कर सकते हैं कि हाँ जी पता कर सकते हैं कौन सा पॉलिनोमियल है, बाकी आप इनके सिवा ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला। तो अब बात आती है कि हाँ जी इसको मैं वन टू थ्री इन ती, तीनों को हम कैसे कवर करें और क्या है भाई ये क्यों पढ़ना पड़ रहा है। तो लीजिए आपके सामने हाजिर है। हाँ जी तो बच्चों यहाँ वन पावर का मतलब पता है क्या है कि जो वेरिएबल का आंसर आएगा ना वो कोई एक वैल्यू होगी, कोई भी एक वैल्यू, ठीक है, कोई भी एक ही वैल्यू इसके आंसर हो सकती है, यानी इस x की वैल्यू कोई भी एक वैल्यू होगी। जैसे क्या होगी भी सॉल्व करेंगे। अब जैसे ये x स्क्वायर है, यहाँ पे हाईएस्ट पावर क्या है दो, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर x के लिए कोई ना कोई दो वैल्यूज आएंगी, कोई ना कोई दो वैल्यूज आएंगी। अच्छा अब यहाँ पर x की पावर कितनी है तीन, तो इसका मतलब आप अब तक समझ गए होंगे कि हाँ जी जब लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब हाईएस्ट पावर वन, तो यहाँ पे x की वैल्यू कोई ना कोई एक ही वैल्यू हो सकती है। यहाँ पे x की हाईएस्ट पावर क्या है दो, तो यहाँ पे x की हाई कितनी वैल्यू हो सकती है, दो ही वैल्यू हो सकती है। यहाँ x की पावर कितनी है तीन, तो यहाँ पर x की वैल्यू कितनी हो सकती है, कोई तीन ही वैल्यू हो सकती है, वो कुछ भी हो सकती है, वो सॉल्व करके पता चलेगा, ठीक है। और नाइन्थ क्लास में आप सभी ने सॉल्व किया है। जैसे चलिए अब मैं एक काम करता हूं, इसी को सॉल्व करके देखिए।
अगर मान लीजिए मैं इसी को सॉल्व करता हूं तो ये x प्लस टू होता है, ये आपको एक पॉलिनोमियल दे रखा है, लीनियर पॉलिनोमियल, तो ठीक है। सबसे पहले हमें इसको जीरो के इक्वल लेना पड़ता है। क्यों लेना पड़ता है जीरो के इक्वल? ताकि हम इसके जीरोस निकाल सकें। हम क्या निकाल सकें? जीरोस। अब ये जीरोस क्या चीज आ गई भाई अचानक से? अब तक तो सर आप पॉलिनोमियल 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 कराए जा रहे थे, अचानक से आपने एक नया वर्ड जोड़ दिया भाई, क्या? जीरोस। जीरोस हिंदी में इसे कहा जाता है शून्यक। क्या कहा जाता है? शून्यक, जीरोस, शून्यक। तो अचानक से ये शून्यक शब्द कहां से जुड़ गया? तो सुनिए जरा, जब भी हम किसी पॉलिनोमियल की वैल्यू निकालते हैं जीरो के बराबर रख के, जीरो के बराबर रख के, तो उसे जीरोस कहा जाता है, ठीक, जीरोस कहा जाता है। अब क्या, अब कुछ बच्चों के दिमाग में आ गया होगा जीरो के बराबर रख के क्यों सर, मैं एक के बराबर रख के क्यों नहीं कर सकता, दो के बराबर रख के क्यों नहीं कर सकता, दस के बराबर रख के क्यों नहीं कर सकता? तो सर हम जीरोज निकाल ही इसलिए रहे हैं कि हम जीरो से कंपेयर करके इसकी ऐसी वैल्यू निकाल दें जो यहां पे जब पुट की जाए, जो यहां पे जब पुट की जाए तो वो भी क्या बन जाए, जीरो बन जाए, वो भी क्या बन जाए, जीरो। अब अगर आप सोचिए, खुद सोचिए कि अगर आप यहाँ पे वन रख के करेंगे तो आपको सारे क्वेश्चंस वन के अकॉर्डिंग करने पड़ेंगे। अगर आप यहाँ पे टेन रख के करते हैं तो फिर आपको टेन बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी, जबकि किसी भी चीज को जीरो बनाना बहुत आसान है। अगर मैं कहता हूं आपके पास प्लस का टू है, आपको उसे जीरो बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? आपको दो मिनट भी नहीं लगेंगे, सेकंड लगेंगे बस। आप बोलोगे हाँ जी सर माइनस टू लगा दो उसके साथ, तो plus two minus two zero, बना कि नहीं बना आसान। लेकिन वही अगर आपके पास डिजिट दे दी जाए, हाँ भाई माइनस फाइव सेवेंटी फाइव, आप बताइए कि भाई इस तरीके से जीरो, ये तो चलो आसान सा, लेकिन अगर बड़ी बड़े पावर्स आ गई अब क्या होगा? तो इसलिए हमेशा हम क्या करते हैं, कंपैरिजन किससे लेके चलते हैं, जीरो से, ताकि भाई आप x को जीरो बनाना आपके लिए क्या हो जाए, आसान हो जाए। तो जैसे ये प्लस का टू है, उधर जाके हो गया माइनस टू, तो अब देखिए आप, अगर मैं यहाँ पे माइनस टू रखूंगा तो क्या वो जीरो नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो बहुत ही आसान तरीके से आप यहाँ पे माइनस टू वैल्यू रख के क्या कर सकते हैं, उसे जीरो बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? जीरो बना सकते हैं। तो इसीलिए जब हम पॉलिनोमियल्स के आंसर को निकालते हैं तो वो हमेशा क्या होते हैं भाई, जीरोस होते हैं, शून्यक होते हैं। क्या होते हैं? जीरोस होते हैं, शून्यक होते हैं। तो इस तरीके से हमें पॉलिनोमियल सॉल्व करना होता है, जो कि हम उनके पावर को देख के बताते हैं कि वो कौन सा पॉलिनोमियल है, वो लीनियर पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है या क्यूबिक। तो हमें लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक सारे पढ़ने हैं, लेकिन टॉपिक वाइज पढ़ने हैं, अलग-अलग पढ़ने हैं। तो जैसे क्या करना है सबसे पहले, तो सबसे पहले आपको मैं ये सिखाने जा रहा हूं कि पॉलिनोमियल जो होता है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, उसके जीरोस को फाइंड कैसे करते हैं। तो मैं कम से कम यहां पर आपके सामने अभी 10 से 12 क्वेश्चंस करवाऊंगा जिसमें देख के आपको ये पता करना है सिर्फ, क्योंकि इतना आसान नहीं। देखिए ये जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को सॉल्व करने वाली जो प्रोसेस है वो आप तकरीबन एट्थ क्लास से करते आ रहे हैं। एट्थ में भी किया आपने, नाइन्थ में भी किया और अब नाउ टेंथ में भी करेंगे, ठीक है। तो क्यों सीखना जरूरी है? क्योंकि इसी चैप्टर के बलबूते आप सेकंड चैप्टर पूरा कवर करेंगे, इसी टॉपिक के बलबूते, और इसी टॉपिक के बलबूते आप एक फोर्थ चैप्टर जो कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन नाम से है उसको भी कवर करेंगे। तो इसलिए इसके मोर जितने ज्यादा से ज्यादा आप क्वेश्चन, मोर से मोर प्रैक्टिस, जितने ज्यादा क्वेश्चन करेंगे, लगभग मैं 50 क्वेश्चन के आसपास कराऊंगा ये क्वेश्चन, तो जब तक आप ये पूरे 50 के 50 क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे तो आपको सेकंड चैप्टर और फोर्थ चैप्टर में समझने में दिक्कत आने शुरू हो जाएगी। और जब ये आप 50 के 50 60 इक्वेशन जो भी मैं करवाऊंगा ये कर लो, उसके बाद आपको बोर्ड के पेपर तक में उससे बाहर एक भी इक्वेशन नहीं दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि वही सारी इक्वेशंस आपको वर्ड प्रॉब्लम्स के अंदर भी जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के देते रहेंगे। तो देखना, अभी मैं आप लोगों को काफी सारे polynomials के क्वेश्चंस कराने जा रहा हूं, तो जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन होगा आपका कौन सा? सबसे पहला होगा क्वेश्चन पॉलिनोमियल के क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। जैसे अभी मैंने एक सिंपल सा क्वेश्चन लिया था, x square minus five x plus six बराबर जीरो प्लस सिक्स। ये हमने एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल लिया था और हमारा टारगेट है कि भाई हम इसको सॉल्व करें और x के आंसर निकालें। तो मैंने अभी कुछ समय पहले एक बात और कही कि x के हाईएस्ट पावर क्या है, दो। तो इसका मतलब x की कोई ना कोई दो वैल्यू निकलेगी। अब वो वैल्यू क्या निकलेगी वो हमें देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले अब मैंने क्या बताया था कि जब भी किसी पॉलिनोमियल का आंसर निकालना हो तो पहले हमें उसे जीरो के बराबर रखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब हम जीरो के बराबर रखेंगे तभी तो वो क्या कहलाएगा, जीरोस कहलाएगा। क्यों? क्या जीरोस कहलाएगा? इसके आंसर, जो आप आंसर निकालेंगे। तो x की वैल्यू निकालनी है आपको, तो आपको उसे पहले किसके बराबर रखना पड़ेगा, जीरो के बराबर, ताकि आप जीरोस निकाल सकें, शून्य निकाल सकें। हाँ जी, कैसे निकाला जाता है ये? बहुत ही सिंपल तरीका। देखिए तरीके कम से कम तीन है, ठीक, कम से कम तीन तरीके हैं इसके जो आपको सीखने ही सीखने हैं। एक तरीका मैं अभी नहीं सिखाऊंगा, वो मैं फोर्थ चैप्टर में सिखाऊंगा। बाकी अभी फिलहाल के लिए जो पुराने प्रोसेस से करते आ रहे थे, एक तो वो तरीका करेंगे और एक एक दो तरीके और हैं वो भी मैं बीच बीच में आपको कराता चला जाऊंगा। लेकिन जो सबसे बात जो एनसीईआरटी में लगातार फॉलो होता चल रहा है उन्हीं को करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि उन्हीं से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चन दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। और फैक्टर भी वैसा ही बनाना ज्यादा आसान रहेगा। जिन बच्चों से नहीं बनेगा उनके लिए एक और उपाय बताया जाएगा, वो कैसे होगा जरा ध्यान से देखेंगे। पहले इस क्वेश्चन को देखिए, हाँ जी, एक्स स्क्वायर है आपके पास, ठीक है। इस एक्स स्क्वायर के आगे कोई भी डिजिट आपको दिखाई दे रही है? बस मुझे ये बताइए, कोई भी डिजिट नहीं दिखाई दे रही है। तो आपको इतना तो पता ही है कि जब कोई डिजिट नहीं दिखाई देती है तो उसकी जगह पे क्या होता है, वहां पे वन होता है। क्या होता है? वन। अब इस वन को ये आखिरी वाले डिजिट से जिसके पास कोई वेरिएबल नहीं है उसके साथ मल्टीपल करा दीजिए, ठीक है। एक्स स्क्वायर के आगे जो डिजिट है और जो लास्ट में डिजिट है, इन दोनों के आपस में क्या करा दीजिए, मल्टीपल। ये क्या बन गया, सिक्स वन जा सिक्स, छह कम छह। अब इस सिक्स को प्राइम फैक्टर, अभाज्य गुणनखंड, ठीक है जी, ऐसे इसको ब्रेक कर, ऐसे इसको तोड़ो कि हमारे पास रिजल्ट में जोड़ के चाहे घटा के कैसे भी प्लस करके माइनस करके फाइव बनना चाहिए। तो देखिए इसका फैक्टर अगर मैं करता हूं तो टू और थ्री, थ्री और वन, तो क्या टू और थ्री फाइव होते हैं? बिल्कुल होते हैं। लेकिन बात आती है ये कि भाई दो और तीन को मैं जोड़ दूं तो पांच आ जाता है, लेकिन क्या मुझे पांच प्लस का चाहिए? मुझे पांच तो प्लस का चाहिए ही नहीं। तो प्यारे बच्चों, पहले आपको मैं जो सिखाने जा रहा हूं, पहले यहां गौर करो, इस क्वेश्चन पे अब मैं बाद में आऊंगा। पहले जो हर बच्चे की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को मैं दूर करना चाहता हूं। वो प्रॉब्लम क्या है? वो प्रॉब्लम है पहली ये माइनस प्लस की गलतियां। ऐसा कोई साल नहीं है जिसमें बच्चे आके ये ना बोलें कि सर मेरे नंबर तो आ सकते हैं, लेकिन ना कहीं ना कहीं मैंने शायद हो सकता है माइनस प्लस की गलती कर दी हर साल। क्यों? क्योंकि बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते हैं और उसकी वजह से उन माइनस प्लस की जो कमियां हैं वो दूर नहीं होती, ठीक। तो उन माइनस प्लस की कमियों को दूर करने के लिए पहले आप ये एक बात समझें, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हाँ बिल्कुल आप बिल्कुल अभी देखना दो मिनट में खत्म सब कुछ, लेकिन अगर आप ये बात समझ गए तो कभी जिंदगी में भी आपकी माइनस प्लस की गलती नहीं होगी। क्या बात समझनी है ये देख लो। एक बात ध्यान रखना बच्चों, अगर आपके पास कोई प्लस के डिजिट, प्लस के डिजिट किसी प्लस के डिजिट के साथ कोई प्लस का संख्या, प्लस की संख्या प्लस की संख्या के साथ प्लस हो रही है, जैसे ठीक है प्लस हो रही है, तो हमेशा आंसर प्लस में आएगा, यानी संख्या हमेशा बढ़ेगी, संख्या हमेशा अपने अंक को क्या करेगी, बढ़ाएगी। जैसे देखो मान लीजिए ये टू है प्लस का, ये फाइव है प्लस का, तो हमने क्या देखा, फाइव प्लस टू सेवन, तो आपने क्या देखा, प्लस का डिजिट प्लस का डिजिट दोनों आपस में प्लस हो रहे हैं, तो उसने क्या किया, प्लस किया, उसने आपस में क्या किया, प्लस किया, मतलब ऐड करके वैल्यू को क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया। ध्यान से देखा आपने, यानी कि जब वेल जब ये भी प्लस ये भी प्लस तो वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज। अच्छा अब एक और बात, अगर माइनस का नंबर माइनस के नंबर के साथ ऐड करता है तब भी वैल्यू क्या होगी, मतलब प्लस हो, यानी इंक्रीज होगी। वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज होगी। हाँ जी, मान लीजिए माइनस का टू है और क्या है, प्लस माइनस का सेवन है, माइनस का फाइव है, ये ले लिया हमने। तो आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि हाँ जी माइनस का टू माइनस का फाइव आपस में क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो आंसर क्या होगा, माइनस का सेवन। ठीक, अब आप कहोगे कि सर आपने तो कहा था कि प्लस हो जाएगा, तो भैया प्लस ही तो हुआ है, minus two minus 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 plus, लेकिन तो सर माइनस का डिजिट क्यों आया? तो आपने क्या सीखा है बचपन से कि हमेशा प्लस और माइनस किसके अकॉर्डिंग लगता है, बड़े वाले नंबर के अकॉर्डिंग। तो बड़े नंबर, बड़ा नंबर क्या है, फाइव, और फाइव के आगे क्या है, माइनस, तो यहां पे लगा माइनस। अब मैं क्या कहना चाहता हूं ध्यान से सुन लेंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे ध्यान से सुन लेंगे। इतना चीज, इतनी चीजें जो देखी वो सिर्फ ट्रेलर था। अब जो एक छोटी सी बात बोल रहा हूं उसी से गलती खत्म होना बंद हो जाएगी। क्या, कभी भी अगर दो डिजिट, कभी भी अगर दो डिजिट सेम साइन के दिख जाए, सेम साइन के, तो हमेशा वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज होगी। देखो प्लस प्लस है तो देखो इंक्रीज कर गई, माइनस माइनस है तो देखो इंक्रीज कर गई। हाँ कि ना? ये टू भी प्लस का, ये फाइव भी प्लस का, तो हो गया क्या, प्लस, इंक्रीज करी ना वैल्यू। ये टू भी माइनस का, ये फाइव भी माइनस का, तो क्या हो गया, माइनस का सेवन। देखो वैल्यू क्या करी, वैल्यू इंक्रीज करी। अब बच्चे बोलेंगे भैया या सर कि हाँ जी आप माइनस टू माइनस फाइव है तो माइनस सेवन तो छोटा होता है। अरे उस नजरिए से मत देखो, अभी उन सब चीजों को हटाओ, ठीक है। आपको वैल्यू को बस ऊपर यानी जब नंबर के हिसाब से देखना, नंबर बड़ा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो भाई टू और फाइव नंबर क्या हो गया, सेवन, ये देखना है। बाकी साइन लगाना वो तो आपको बड़े के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये मत सोचो कि हाँ जी अरे सर ने ये क्या बता दिया, माइनस सेवन तो माइनस फाइव से भी छोटा होता है और माइनस फाइव तो माइनस टू से भी छोटा होता है, तो इंक्रीज का हुई, तो वो सब नहीं देखना। आपको बस नंबर बढ़ता हुआ देखना है कि भाई फाइव से बड़ा सेवन, सेवन से बड़ा वो, माइनस प्लस वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। कि हाँ जी माइनस लगाना है, हाँ जी लगाना है, क्यों? क्योंकि बड़े नंबर के बाद माइनस है तो लगा दिया माइनस। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चों साइन बड़ा, यानी अगर साइन सेम तो वैल्यू ऑलवेज क्या कर जाएगी, इंक्रीज। साइन सेम तो वैल्यू ऑलवेज क्या कर जाएगी, इंक्रीज। इसकी वैल्यू इनसे कम है ज्यादा है वो मैटर छोड़ो, ठीक। अभी फिलहाल आप ये देखो कि हाँ जी दोनों साइन है तो बस बढ़ा दो। ये आपके सिखाने के लिए ताकि आप गलतियां ना करो कि हाँ जी हमने दो नंबर देखे, जैसे मान लो माइनस ग्यारह माइनस तेरह, तो क्या है भाई दोनों साइन सेम है तो बस तुरंत दोनों की वैल्यू को जोड़ दो, तो क्या यानी बढ़ा दो, यानी कि दोनों साइन सेम तो बढ़ेगी वैल्यू, तो कितना आएगा 24। अब भाई बड़े वाले डिजिट का साइन कैसा, माइनस, तो लगा दो, खत्म कहानी। तो मतलब आपको वैल्यू क्या करनी है, जैसे ही दो डिजिट देखोगे आप, ठीक है, दोनों डिजिट के साइन देखो, अगर दोनों के साइन सेम है तो वैल्यू बढ़ा दो, और अगर दोनों के वैल्यू साइन अपोजिट हैं, मतलब कुछ इस तरीके से है, अपोजिट है, प्लस माइनस है, या प्लस आगे या माइनस आगे, या माइनस आगे प्लस आगे, तो ऑलवेज वैल्यू क्या करेगी, वैल्यू ऑलवेज माइनस हो जाती है, मतलब डिक्रीज हो जाती है। वैल्यू हमेशा क्या हो जाती है, डिक्रीज। अब जैसे इसी को देख लो, माइनस थर्टीन प्लस इलेवन, तो भाई दोनों का साइन अपोजिट है ना, तो तेरह और ग्यारह के बीच में गैप कितने का होता है, दो का। हाँ जी, अब आता है प्लस लगाएँ या माइनस, तो बड़े वैल्यू, बड़ी वैल्यू कौन है, थर्टीन, थर्टीन के आगे क्या लगाया, माइनस, तो लगा दो माइनस। समझ में आ रही है बात? तो मतलब आपको क्या देखना है, आपको सिर्फ एक सिंपल सी चीज देखनी है कि अगर सेम साइन है तब तो वैल्यू कर दो इंक्रीज, ठीक है, और अगर अपोजिट साइन है तो वैल्यू क्या कर दो, डिक्रीज। और डिक्रीज करने के बाद क्या करना है, जो भी बड़े बड़ी वैल्यू का साइन होगा वो लगा दो। अगर थर्टीन के आगे प्लस होता तो हम प्लस लगा देते, थर्टीन के आगे माइनस होता तो हमने क्या लगा दिया, माइनस। तो ये सिंपल सी बात समझनी है। तो अब यहां देखो, अब आपको समझ में आ जाएगा। तो भाई इसको हमने यहां पे कर लिया, अब हम इन दोनों को क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे, कर भी दिया। चलिए अब मुझे बीच में बनाना क्या है, मुझे बीच में बनाना है फाइव, मुझे बीच में क्या बनाना है, फाइव। तो भाई टू प्लस थ्री फाइव होता है, सही बात, लेकिन मुझे प्लस का फाइव तो चाहिए ही नहीं। तो बस बच्चों आपके दिमाग में अब तक आ गया होगा कि माइनस का टू और माइनस का थ्री भी तो क्या होगा, फाइव। क्यों? क्योंकि सेम साइन जब होता है तो वैल्यू क्या होती है, बढ़ती है, हाँ कि ना? बिल्कुल। तो चलिए लिखिए, हाँ जी, फाइव को कैसे लिखेंगे, माइनस का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स। और अभी अभी सिक्स को आपने कैसे ब्रेक किया है, two into three, two into three. चलिए कॉमन, कॉमन मतलब क्या एक जैसा दिखाई दे रहा है आपको इसमें, जो दो कंटेंट में एक जैसा दिखाई दे रहा है उसे कॉमन निकाल लो। कॉमन मतलब खींच के बाहर निकाल दो। हाँ जी, ये दोनों के पास तो सेम आ गया जी, इसे अलग करो, दोनों को अलग अलग मिलना चाहिए, ठीक है। तो इन दोनों में सेम क्या दिखा, एक्स। अच्छा, अब यहां पे एक्स, कुछ बच्चे क्या करते हैं, एक्स निकाल के ये ऊपर का दो यहीं लिख देते हैं। तो ऐसा जादू टोना नहीं करना है, उनको एक सिंपल सा काम करना है, क्या कि भाई यहां पे एक्स स्क्वायर का मतलब है दो बार एक्स, एक्स यहां पे दो बार है, तो एक एक्स को बाहर निकाल लो और इसका एक एक्स अंदर छोड़ दो। जब यहां से एक्स निकाल लिया बच्चों, यहां से ये एक्स निकाल लिया तो बचा क्या, टू बचा, छोड़ दो। अब आते हैं यहां पर, अब आते हैं यहां पर। अच्छा, अब अगर मैं इसकी बात करूं तो आप लोगों ने नाइन्थ में भी देखा है कि जो चीज ब्रैकेट में आती है हमें वही चीज यहां भी लानी पड़ती है, हाँ कि ना? जो चीज यहां पर आती है ब्रैकेट में वही सेम चीज यहां भी लानी पड़ती है। तो देखो हम ला सकते हैं कैसे, x तो है ही, टू तो है ही, लेकिन एक समस्या है बच्चों कि हमने जो x लिया वो प्लस का लिया और जो टू लिया वो माइनस का लिया, जबकि टू के आगे तो क्या था, प्लस, है ना। तो इसका मतलब हमने इसके पास से हटाया क्या, एक तो थ्री तो हटाया ही है, क्योंकि थ्री हटेगा, थ्री कॉमन निकलेगा तभी तो x के पास से हटेगा, थ्री कॉमन निकलेगा तभी तो टू के पास से हटेगा। लेकिन टू प्लस का था पहले, अब हो गया माइनस। क्यों? क्योंकि जरूर हमने क्या कॉमन निकाला है, माइनस का थ्री। क्योंकि जब माइनस का थ्री कॉमन लोगे तो हमेशा क्या होता है, याद रखना, जब भी कोई चीज आप माइनस या प्लस में कॉमन लेते हैं तो हमेशा साइन अपोजिट होने वाला हिसाब किताब बनता है। प्लस में ऐसा नहीं होता, लेकिन माइनस में होता है। अगर कभी आप माइनस की कोई वैल्यू किसी से कॉमन लेते हैं तो वो अपने अंदर के एलिमेंट्स का साइन बदल देता है। जैसे आपने माइनस का थ्री कॉमन लिया तो x पहले माइनस का था, अब किसका हो गया, प्लस का। और यहां से जब आपने माइनस थ्री कॉमन लिया तो ये जो टू था वो किसका हो गया, माइनस का। अब बच्चे बोलेंगे भैया यहां पे तो है, या सर यहाँ पे तो प्लस है ही, यहाँ तो माइनस है ही नहीं, तो आपने कॉमन कैसे ले लिया, आपने तो कहा था जो दिखने में एक जैसा हो उसे ले लो। तो, तो आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन मैंने आपको क्या समझाया कि जो ब्रैकेट में यहां बनता है वही चीज ब्रैकेट में यहां भी बनानी पड़ती है। तो बस इसी चीज के लिए हमने क्या देखा कि हमने जो चीज यहां बनाई है वही चीज यहां भी बना दी। अब क्या देखना है कि हाँ जी मुझे थ्री चाहिए, मुझे क्या चाहिए, थ्री। लो जी थ्री निकाल दिया, लेकिन प्यारे बच्चों x तो माइनस का था वो हो गया प्लस, और जो प्लस का था वो हो गया माइनस। तो किसकी वजह से? जरूर इसमें से कोई जबरदस्ती वाला काम हुआ है, और वो जबरदस्ती वाला काम क्या है, माइनस कॉमन लेना। तो जब भी जबरदस्ती में माइनस कॉमन लिया जाएगा तो साइन क्या हो जाएंगे, अपोजिट। तो माइनस का थ्री कॉमन लो तो x हो जाएगा प्लस और थ्री हो जाए, ये टू हो जाएगा माइनस। इजी। चलिए अब इनको एक बार लिख लेंगे आप, और जो ये बाहर लिखे हुए हैं इनको एक बार लिख लेंगे आप, ठीक है। अब एक बार इसको जीरो के बराबर कंपेयर करेंगे क्योंकि शून्यक निकाल रहे हैं, जीरोस निकाल रहे हैं, और एक बार इसको जीरो के कंपेयर करेंगे। तो माइनस का टू इधर आके प्लस, माइनस का थ्री इधर आके प्लस। तो देखिए मैंने कहा था ना आपको कि हाईएस्ट पावर क्या है, टू। तो देखिए x की दो वैल्यूज निकलेंगी, दो जीरोस निकलेंगे, तो एक आंसर आया टू और एक आंसर आया थ्री। तो जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर मैं आपको एक क्वेश्चन और कराता हूं, ठीक। बच्चों ये तीन मैंने polynomials आपके सामने लिखे हैं और ये तीनों पॉलिनोमियल से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके लास्ट ईयर्स में आए हुए हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खासकर ये बीच वाला क्वेश्चन तो कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें और भी टर्म्स जुड़े हुए थे, लेकिन अभी फिलहाल मैंने सिर्फ पॉलिनोमियल उठाया इसका और पॉलिनोमियल सॉल्व करना है। तो मैं ये तीनों क्वेश्चन सॉल्व करके दिखा रहा हूं आपको, जरा ध्यान से देखना। सबसे पहले आपको पता है कि हम इसको जीरो के इक्वल लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि जीरो के इक्वल लेने के बाद ही हमें पता चलेगा कि हम polynomials को कैसे सॉल्व कर पाएंगे। चलिए, तो पहले तो मैंने आपको जैसा कि बताया था कि हाँ जी हमेशा क्या करना है, एक्स स्क्वायर के आगे वाली डिजिट देखनी है।
और इसके लास्ट वाली डिजिट देखनी है और इन दोनों को आपस में करना है मल्टीपल। तो फोर को नाइन से करोगे आएगा क्या, थर्टी सिक्स। इसका आप बनाइए फैक्टर, तो टू से करेंगे एटीन, टू से करेंगे नाइन, थ्री से करेंगे थ्री, थ्री से करेंगे वन। बीच में क्या चाहिए मुझे, ट्वेल्व चाहिए। बीच में क्या चाहिए मुझे, ट्वेल्व। तो भाई मुझे अच्छे से पता है कि थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, और सिक्स और सिक्स हो जाएगा ट्वेल्व। सिक्स और सिक्स क्या हो जाएगा, ट्वेल्व। ठीक है जी। लेकिन ट्वेल्व मुझे चाहिए कैसा, फिर वही वाली बात आ गई, मुझे ट्वेल्व चाहिए माइनस का। तो सिक्स प्लस सिक्स होगा वो प्लस का ट्वेल्व, लेकिन अगर माइनस सिक्स माइनस सिक्स होगा तो आपको पता है ना सेम साइन है, वैल्यू क्या करेगी, इंक्रीज, तो माइनस का ट्वेल्व। अब बच्चे यहां पे ये मत कहना आप कि सर जो साइन बड़ा होगा, जो वैल्यू बड़ी होगी उसका साइन आएगा, यहाँ तो दोनों बराबर है, तो जो दोनों बराबर है तो किसी को भी आप, किसी का भी साइन आप यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। चलिए, तो अब फैक्टर बनने का तरीका पता चल गया है, और मैं इस ट्वेल्व को क्या लिखूंगा, minus six x minus six x plus nine बराबर जीरो। ठीक है बच्चों, चलिए अब बात आती है कि इनको किस तरीके से कॉमन लिया जाए इनमें से। तो देखो बच्चों, क्या मैं इस फोर को two into two x square लिख सकता हूं? बिल्कुल। इस सिक्स को मैं टू इंटू थ्री एक्स भी लिख सकता हूं, same case two into three x लिख सकता हूं क्योंकि थ्री टू जो सिक्स होता है। और मैं नाइन को थ्री इंटू थ्री लिख सकता हूं, हाँ कि ना बच्चों? जीरो। अब क्या करना है बच्चों, अब कॉमन देखना है, जैसा कि मैंने बताया इसमें और इसमें देखो कॉमन क्या आ रहा है। एक तो देखो आपको दिख रहा होगा साफ टू, और क्या दिख रहा है एक्स, तो अंदर क्या बचा, टू भी निकल गया, एक्स भी निकल गया, बचा क्या, एक टू बच गया, दो एक्स में से एक एक्स निकाला, एक एक्स बच गया। ठीक है जी, यहां से क्या क्या निकला, टू निकला, एक्स निकला, बचा क्या, थ्री, हाँ कि ना। तो अब आपको अच्छे से पता है कि जो चीज यहां निकलती है वही चीज हमें यहां भी निकालनी होती है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए आपको टू और एक्स कैसा चाहिए, प्लस का, और थ्री कैसा चाहिए, माइनस का। तो मैंने क्या बताया था, यहाँ पे काम किसका हुआ है, जबरदस्ती का। तो जब जबरदस्ती हम कॉमन कोई चीज लेते हैं तो वो क्या आएगी, डिजिट में माइनस, और वो क्या चीज कॉमन आई है, देखिए यहाँ पे टू को छोड़ा गया है, एक्स को छोड़ा गया है, क्या हटा है, थ्री, तो थ्री को हटाइए। यहां से देखो दो थ्री थे, एक थ्री हट गया, एक थ्री रह गया, लेकिन थ्री यहां था प्लस का, हो गया माइनस, टू एक्स था माइनस का, हो गया प्लस, तो इसका मतलब जरूर क्या कॉमन लिया गया है, माइनस का थ्री। अब वही एक बार इनको ले लेंगे और एक बार इन दोनों को।
और इनकी वैल्यू निकालेंगे, एक बार इसको जीरो के बराबर, एक बार इसको जीरो के बराबर। हाँ जी, तो टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो और टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, माइनस का थ्री इधर आके प्लस। हाँ जी, ये इसके साथ, अब देखिए इनके बीच में कोई साइन नहीं है, तो जब इनके बीच में कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब ये आपस में क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई। तो ये टू जब मल्टीप्लाई कर रहा है तो इक्वल के इस तरफ आके क्या करेगा, डिवाइड करेगा। माइनस थ्री यहां प्लस, फिर से वही सेम केस, मल्टीप्लाई कर रहा है, इस तरफ आके क्या करेगा, डिवाइड करेगा। तो बच्चों आपको इस तरीके से इस पॉलिनोमियल को सॉल्व करना है। हाईएस्ट पावर टू थी तो इसलिए इसकी वैल्यू भी क्या आई, टू। अच्छा, अब बात आती है कि इनकी वैल्यू सेम कैसे आ गई, इनकी वैल्यू सेम कैसे आ गई। सर आपने कहा था कि इसकी दो वैल्यू आएंगी, लेकिन ये तो एक ही वैल्यू है, लेकिन आ गई दो बार। तो इसका भी रीजन मैं आपको दूंगा कि भाई आखिरकार दो बार इसकी वैल्यू कैसे आ गई। ये रीजन आपको कहां पे क्लियर किया जाएगा, फोर्थ चैप्टर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्लियर किया जाएगा कि आखिरकार ये सेम वैल्यू क्यों आई और इससे पहले जो क्वेश्चन किया था उसमें डिफरेंट वैल्यू क्यों आई। तो ये सारी बातें क्लियर की जाएंगी फोर्थ चैप्टर में। अभी फिलहाल आपको सिर्फ और सिर्फ इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को सॉल्व करना है और इसके जीरोस को फाइंड करना है, ठीक है। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं मैं। चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व किया जा रहा है यहाँ पे। हाँ जी, ये आ गया। मैंने बताया था पहले जीरो के बराबर ले लेंगे आप, फिर उसके बाद आप एक्स स्क्वायर के आगे डिजिट क्या है 25, ये क्या है 2, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, कितनी बनेगी 50। हाँ जी, 50 का फैक्टर कीजिए 2 और क्या है 25, फिर क्या है 5, फिर क्या है 5। मुझे बीच में क्या चाहिए बच्चों 15। तो 5 टू जा 10 यानी 5 दूनी 10, 5 एकम 5, 10 और 5 15 होता है कि नहीं होता? बिल्कुल। लेकिन मुझे 15 क्या प्लस का चाहिए? नहीं, मुझे कैसा चाहिए? मुझे चाहिए माइनस का। तो इसका मतलब माइनस का 10 माइनस का 5, तो दोनों क्या बन जाएंगे माइनस का 15। रखिए 25 x square ten x five x two equal to zero. अच्छा, अब क्या मैं 25 को 5 इंटू फाइव एक्स स्क्वायर लिख सकता हूं, 10 को 5 इंटू टू एक्स लिख सकता हूं? इसको तो फैक्टर करने की जरूरत ही नहीं है, बस कॉमन लीजिए। हाँ जी, इन दोनों में देखेंगे 5 तो आ ही रहा है और साथ में x भी आ रहा है कॉमन, तो एक 5 निकाला, एक x निकाला, एक 5 रह गया, दो x में से एक x निकाला, एक x रह गया। हाँ जी, 5 निकाला, x निकाला, बचा क्या 2।
बचा क्या? टू। और आपको तो अच्छे से पता है कि जो चीज यहाँ निकलेगी वही चीज हमें यहाँ भी रखनी है। लेकिन बच्चों फाइव है, x है, टू है, बस हुआ क्या, जो फाइव एक्स था माइनस का वो प्लस का हो गया और जो टू था प्लस का वो माइनस का हो गया। मतलब जो डिजिट जहाँ है वही है, बस साइन में फर्क आया है। मतलब माइनस, हाँ जी, जो माइनस का था वो प्लस का हो गया, जो प्लस का था वो माइनस का हुआ। इसका मतलब यहाँ पे क्या हुई है, जबरदस्ती, किस चीज की, माइनस कॉमन लेने की। लेकिन भाई कॉमन सिर्फ क्या माइनस लिया है, सिर्फ माइनस कॉमन कैसे ले सकते हैं? तो आपको मैंने क्या बताया, जब भी कोई चीज एक यूनिट की बात की जाए, सिर्फ की बात की जाए कि हाँ भाई कुछ नहीं है, तो कुछ नहीं का मतलब वहाँ पे क्या होता है छुपा हुआ, एक। वहाँ पे क्या होता है, एक। तो यानी यहाँ पे सिर्फ माइनस कॉमन नहीं लिया है, यहाँ पे माइनस का एक कॉमन लिया है। क्या कॉमन लिया है, माइनस का एक, ताकि माइनस फाइव एक्स प्लस का हो जाए और प्लस का टू माइनस का हो जाए। तो फिर वही इनको एक बार आप लिख लेंगे और जो बाहर बच गए उनको एक बार आप यहाँ लिख लेंगे। फिर आपको पता ही है, इसको इससे कंपेयर, इसको इससे कंपेयर कीजिए। फाइव एक्स माइनस टू बराबर zero, five x minus one बराबर जीरो। हाँ जी, माइनस का टू इधर आके प्लस, और ये फाइव इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, आपको अच्छे से पता है, इधर आके डिवाइड, तो एक वैल्यू ये आ गई, ठीक, माइनस के प्लस, ये इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, तो वन बाय फाइव। तो देखिए दो डिफरेंट वैल्यू आ गई हमारे पास। तो इस तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन की दो वैल्यू, ठीक है जी। चलिए अब आते ये, अब इसका मैं सिर्फ फैक्टर बना के दे रहा हूं आपको, सॉल्व आपको खुद करना है, ठीक। इसके बाद मैं कुछ क्वेश्चंस लिखूँगा, उनको आपको कल घर से करके लेकर आना है, ठीक है बच्चों। चलिए तो देर इसको सॉल्व करते हैं। पहले वही जीरो के इक्वल, इसके आगे नंबर कुछ नहीं है तो क्या होगा, वन, और वन की मल्टीप्लाई लास्ट वाले से। चलिए सेवन फाइव जीरो फैक्टर कीजिए, दो से करेंगे। हाँ जी, क्या बनेगा दो से, थ्री, ठीक है, सेवन फाइव। अब किससे करेंगे, थ्री से, वन टू फाइव। अब किससे करेंगे, फाइव से, फाइव से करेंगे ट्वेंटी फाइव, फाइव से करेंगे फाइव, फाइव से करेंगे वन। हाँ जी, तो क्या बनाए, हमें क्या चाहिए, फाइव चाहिए, तो लीजिए फाइव टू जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, ये बन गया थर्टी, और ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। हाँ जी, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव जाएगा तो क्या फाइव आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। हाँ जी, तो थर्टी में से फिर से देखेंगे एक बार, फिर से देख लीजिए, फिर से देख लीजिए। हाँ जी, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव है, फिफ्टीन और फिफ्टीन टू जा कितना भाई? थर्टी। हाँ जी, तो तीस और पच्चीस, तीस और पच्चीस के बीच में पांच का गैप होता है? हाँ जी बिल्कुल होता है। जब पांच का गैप है तो भाई मुझे पांच का गैप कैसा चाहिए? माइनस का पांच। तो इसका मतलब क्या है, दो बड़ी वैल्यू के बीच में वैल्यू छोटी आ रही है, तो जरूर यहाँ पे क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। कैसे? बड़ी वैल्यू माइनस की रही होगी, छोटी वैल्यू प्लस की रही होगी, दो अपोजिट साइन रहे होंगे तभी वैल्यू कैसी हुई, माइनस। अरे ऐसे रहा होगा ना, माइनस थर्टी प्लस ट्वेंटी फाइव, तभी तो। क्यों? क्योंकि भाई हमें माइनस का फाइव चाहिए, अपोजिट साइन है तो वैल्यू डिक्रीज करेगी, इसलिए वैल्यू माइनस फाइव। तो चलिए यहां पे लिखेंगे minus thirty x plus twenty five minus, हाँ जी, और इसको भी क्या लिख देंगे, थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव, क्योंकि अभी अभी हमने इसका फैक्टर बनाया है, इक्वल जीरो। अब आपको पता ही है क्या करना है, दोनों में क्या कॉमन, एक्स कॉमन, तो एक्स माइनस थर्टी, दोनों में क्या कॉमन, ट्वेंटी फाइव, तो क्या बचेगा अंदर, एक्स माइनस थर्टी। लीजिए हो गया सॉल्व। एक बार इसको लिखेंगे और एक बार इसको, एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के बराबर। ये माइनस थर्टी इधर आके प्लस, ये प्लस का ट्वेंटी फाइव इधर आके माइनस, और आपके सामने दो वैल्यूज तैयार। तो ये उतार लीजिए, नोट कर लीजिए। उसके बाद आपको मैं कुछ क्वेश्चन लिख के दे रहा हूं, वो आपको घर से करके लेकर आना है।